YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो तैयारी अपनी करें UGC NET की पॉलिटिकल साइंस की राजनीति विज्ञान में हम ओल्ड पेपर अपने देख रहे हैं। 2011 से अब तक के यानी 23 तक के सारे पेपर हमें अपने देखने हैं। तो एक एक करके हम डेली अपना पेपर देख रहे हैं। एक आपके लिए टेन ईयर बनाया गया है, टेन ईयर आपका तैयार है जिसमें सारे पेपर आपको मिल जाएंगे। 12 से लेकर 23 तक के सारे पेपर मिलने वाले हैं। टेन ईयर का जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपये रखा गया है, सौ रुपये में आपको मिल जाएंगे। चलिए आज जो हम पेपर करेंगे 2019 तक सारे पेपर हमने कवर कर लिए। आज हमारा जो नेक्स्ट पेपर है दो जो दिसंबर दो दिसंबर दो हज़ार, ये आपका पेपर टू है जो दिसंबर 2020 और जून 2021 में आपका पेपर हुआ था। तो वो पेपर 2020-21 में जो मिक्सअप पेपर आपका हुआ है वो पेपर देखते हैं। चलिए पहला जो कोविड की वजह से जो पेपर आपका हुआ था, क्वेश्चन फर्स्ट आपका आता है, निम्नलिखित में से कौन सी संविधानवाद की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए संस्कृति आधारित अवधारणा रॉन्ग, ऑप्शन बी गतिशील अवधारणा रॉन्ग, ऑप्शन सी पार्टी आधारित अवधारणा राइट। तो जो विशेषता नहीं है वो है पार्टी आधारित अवधारणा, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, बजट एक दस्तावेज है जिसमें सार्वजनिक राजस्व और व्यय की प्रारंभिक स्वीकृत योजना होती है। यह परिभाषा किसने दी? तो ये परिभाषा किसने दी थी? Option A Leroy Bullock wrong, option B Reno Storm right. तो किसने दी थी? रेनो स्टॉर्म ने दी थी, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, निम्नलिखित में कौन सा भारत में अभी की चुनावी राजनीति का विलक्षण नहीं है? ऑप्शन ए गठबंधन निर्माण रॉन्ग, ऑप्शन बी मतदाताओं के चुनावी पसंद के प्रसार में वृद्धि रॉन्ग, ऑप्शन सी बहुदलीय प्रथा रॉन्ग, ऑप्शन डी कांग्रेस के प्रभुत्व वाली व्यवस्था का स्थिरीकरण राइट, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, निम्नलिखित में से कौन सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थक नहीं है? तो जो समर्थक नहीं है वो इसमें पूछा गया है, तो कौन समर्थक नहीं होगा? टी एच ग्रीन बिल्कुल सही है, समर्थक नहीं थे, और जॉन लॉक ये भी समर्थक नहीं थे। तो ए और बी इसका करेक्ट होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है, मैक ग्रेगर ने अपने प्रतिष्ठित मूल पाठ the human side of the enterprise में अपनी प्रसिद्ध सैद्धांतिक मान्यता प्रदान की। निम्नलिखित में से कौन सी मान्यता है? तो कौन सी मान्यता थी? चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला ए आता है इसमें आम, ए जो है इसमें आम मानव जिसकी अपेक्षाकृत कम महत्वाकांक्षा निर्देशित होना पसंद करता है और उत्तरदायित्व से दूर रहना चाहता है, सुरक्षा मुख्य चिंता रहती है। बी मा आम आम मानव समुचित स्थितियों में दायित्व न केवल स्वीकार करता है बल्कि बल्कि उसको प्राप्त करना भी सीखता है। सी, आम मानव का कार्य करने के प्रति न केवल स्वाभाविक विरोध रहता है, यदि वह उस कार्य से दूर रहने में समर्थ हो तो दूर भी रहेगा, रहना चाहेगा। डी, उत्कृष्ट प्रबंधन एक सही विज्ञान है। तो इसमें जो ऑप्शन आपको दिए गए कोई सा भी ऑप्शन करेक्ट आपको नहीं दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स्थ, निम्नलिखित में से किस निर्भरता के सिद्धांतकार ने अर्ध परिधि की संकल्पना को जोड़ा है? तो किसने? Immanuel Wallerstein. Option C correct है। नेक्स्ट सेवन क्वेश्चन है, क्रांतिकारी हिंसा न केवल भेदक होती है बल्कि उपनिवेशी प्रजा को स्वयं के पुनर्निर्माण का अवसर भी प्रदान करती है, यह किसका कथन है? तो स्टेटमेंट किसकी थी? फ्रांट्ज़ फेनन की। ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट, जब राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाता है तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति का कार्यभार संभाल सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितने वर्ष? छह महीने। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट नाइन क्वेश्चन है, उन्नीस सौ नवासी में विश्व ने निम्नलिखित में से किस राष्ट्र के संदर्भ में शासन गवर्नेंस की संकल्पना की थी? तो sub Saharan Africa. Option C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन है, तुलनात्मक लोक प्रशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाएगा? तो जो कहा जाता है तुलनात्मक लोक प्रशासन का, यह फ्रेडरिक्स है। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट इलेवन क्वेश्चन है, अनुदारवाद के मूल विश्वास क्या है? तो अनुदारवाद के मूल विश्वास क्या हो गए? तो मूल विश्वास एक तो परंपरा है और एक पद सोपानिकी और सत्ता, ए भी इसमें सही है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट ट्वेल्व है, निम्नलिखित पुस्तकों को उनके प्रकाशन के कालक्रम में व्यवस्थित आपको करना, अरेंज करना होगा। तो सबसे पहले ए एफ बैटले की the process of government आएगी, then आपकी रॉबर्ट डेहल की मॉडर्न पॉलिटिकल एनालिसिस आएगी, इसके बाद आते हैं जेम्स सी चार्ल्सवर्थ की कंटेम्प्रेरी पॉलिटिकल एनालिसिस और डेविड एस्टन की a system analysis of political life. तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है C B A D. Option C correct है। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश नौकरशाही के कानों में अपील करने से या गला फाड़ने से हमें कुछ नहीं मिलेगा, यह किसने कहा? यह कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट फोर्टीन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, मैच करना है। तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करते हैं। चलिए सबसे पहले इसमें आता है साल्ट फर्स्ट, तो साल्ट फर्स्ट हो गया उन्नीस सौ बहत्तर, साल्ट सेकंड हो जाता है उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी वन और साल्ट फर्स्ट जो होता है इस जो इसमें स्टार्ट फर्स्ट है, स्टार्ट फर्स्ट हो गया उन्नीस सौ नब्बे और I N F treaty उन्नीस सौ सतासी। तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है ए का फोर्थ, ए बी का थर्ड, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजा राज राममोहन रॉय के बारे में सही नहीं है? तो जो सही नहीं है, करेक्ट नहीं है, वो क्या होगा? वे उपनिषदों से प्रभावित थे, बिल्कुल सही। बी ये वे युक्तिवादी थे और अक्षरवादी के समर्थक थे, ये भी सही है।
सी वे नास्तिक थे, गलत। डी वे ईसाईवाद द्वारा समर्थित त्रयात्मक ईश्वरवाद के सिद्धांत के आलोचक थे, बिल्कुल सही। तो इसमें ए बी डी सही होगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट है रचनाकार और सूची सेकंड क्या है? पुस्तक। तो रचनाकार का पुस्तक के साथ आपको मैच करना है। ए रविंद्र राय, ये हो जाएगा the Naxalites and their ideology. फिर आशीष कुमार रॉय, ये हो जाएगा the spring thunder and after. फिर है कैरोल स्पेरी, हो जाएगा gender development and the state in India. Sanjay Kumar Indian youth and electoral politics. तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फोर्थ। ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए, अरेंज आपको करना होगा। तो कम्युनल अवार्ड आपका है, तो सबसे पहले इसमें आएगा साइमन कमीशन। साइमन कमीशन के बाद प्रथम गोलमेज सम्मेलन, इसके बाद आता है गांधी इरविन वार्ता और फिर आता है कम्युनल अवार्ड। तो इसका सीक्वेंस बनता है B C D A, option B correct है। नेक्स्ट एटीन क्वेश्चन है, हीगल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो हीगल के संबंध में कौन सा कथन सही होगा? ए राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अग्रसर होता है, बिल्कुल सही। बी हीगल महिलाओं को कमतर मानते थे, उनका मानना था कि महिलाओं की तार्किक क्षमता कम नहीं है, कम होती है, ये भी सही। तो इसमें ए और बी आपका सही होगा, ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन एटीन का। नेक्स्ट नाइनटीन क्वेश्चन है, भारत की नागरिकता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो गलत कथन आपको बताना है। भारत का एक नागरिक एक साथ अन्य देश का नागरिक भी हो सकता है, गलत, यही आपका सही होगा, यानी एक टाइम पर एक ही जगह का नागरिक रह सकता है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी क्वेश्चन है, रेंसिज लिकट ने संगठन के स्तर तथा नियंत्रण के स्वरूप के आधार पर प्रबंधन की पद्धतियों की पहचान की है, उन्हें दक्षता के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो दक्षता के आरोही क्रम में आपको अरेंज करना है। सबसे पहले शोषण काल सत्तावादी, इसके बाद आता है हितकारी सत्तावादी, then विमर्शकारी नेतृत्व और फिर आता है सहभागी। तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है D A B C, option D correct है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन है, 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह के दौरान किस संगठन के नेताओं को आमंत्रित किया गया था? तो किसको आमंत्रित किया गया था? सार्क को, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का आपको मिलान करना होगा। तो चलिए इसमें मैच करते हैं, मिलाते हैं इसको। सबसे पहले फतवा ए जहादारी, ये हो जाएगा जियाउद्दीन बर्नी। फिर है थॉट्स ऑन लिंग्विस्टिक स्टेट्स, ये है B R Ambedkar. Then India independent हो जाएगा चार्ल्स बेटलहाइम और the future of Indian politics होगा एम एन रॉय। तो इसका सीक्वेंस बनता है ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट, डी का सेकंड, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, प्रारंभिक उदारवाद को सी बी मैकफर्सन ने किस प्रकार अभिलक्षित किया? तत्व, इसका राइट आंसर होगा स्वत्व उदारवाद, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर है, शिकागो विचारधारा के अर्थशास्त्रियों में से सर्वाधिक प्रमुख कौन है? सर्वाधिक प्रमुख कौन थे? Milton Friedman, option D correct है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, मैच आपको करना होगा। तो सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से क्या करना है? मिलान करना है, मैच करना है। तो सबसे पहले इसमें आता है लॉर्ड ब्राइस, तो लॉर्ड ब्राइस हो जाएगा modern democracies. Graham Wallas, Graham Wallas हो जाएगा human nature in politics. Gabriel Almond, Gabriel Almond है comparative politics a development approach, और चार्ल्स मेरियम हो गया न्यू एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स। तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट, डी का सेकंड, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, दो हज़ार बीस में भारत ने यूएसए के साथ रक्षा सहयोग के किस समझौता पर हस्ताक्षर किए? तो जो समझौता था वो था basic exchange and cooperation agreement, option A correct है। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने 24 अगस्त 2017 को ए एस पुत्तुस्वामी रिटायर्ड बनाम भारतीय संघ भारतीय संघ मुकदमे में निर्णय दिया कि क्या निर्णय इसने दिया था? तो जो निर्णय दिया इसमें ए निजता के, इसने निर्णय दिया था केंद्र सरकार को भारतीय संविधान में संशोधन करके उसमें निजता का अधिकार जोड़ना चाहिए। इसमें केवल बी और बी आपका सही होगा। राइट आंसर जो है इसमें सही ऑप्शन जो है इसका ऑप्शन ए करेक्ट है, केवल ए आपका राइट होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संधियों को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है, तो अरेंज करना होगा। सबसे पहले इसमें आता है वेस्टफालिया की संधि, इसके बाद आएगा यूट्रेच की संधि, देन आएगा वर्साय की संधि, इसके बाद आएगा संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर। तो इसका सीक्वेंस बना B D C A, option B correct है। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, किसने कहा है कि लोक प्रशासन राजनीतिक रूप से निर्धारित लक्ष्यों की निष्पत्ति है? तो निष्पत्ति किसकी हो गया? ऑप्शन बी डिमोर्क और डिमोर्क, ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करना होगा। चलिए सबसे पहले इसमें आता है basic exchange and cooperation agreement, तो ये हो जाएगा दो हज़ार बीस। Indo US civil nuclear deal ये हो गया दो हज़ार पाँच। High technology cooperation group, cooperation group जो है दो हज़ार दो, और next steps in strategic partnership ये हो गया दो हज़ार चार। तो इसका सीक्वेंस बना ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट थर्टी वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक पार्टियों का कार्य नहीं है? न्यायपालिका पर नियंत्रण करना, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट थर्टी टू क्वेश्चन है, निम्नलिखित मजदूरों संघों लेबर यूनियनों को उनके गठन के वर्ष के आरोही अवरोही क्रम में आपको व्यवस्थित करना है, अरेंज करना होगा। तो चलिए इसे अरेंज करना है। तो सबसे पहले इसमें आता है भारतीय मजदूर संघ। फिर आएगा इंटेक, इंटेक के बाद इसमें आता है अहमदाबाद वस्त्र श्रमिक संघ, Ahmedabad textile labour association. Then आएगा बॉम्बे मिल हैंड्स एसोसिएशन। इसका सीक्वेंस बना C A B D, option C correct है। नेक्स्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत मार्क्स से संबंधित नहीं है? तो वो है परिवार, निजी संपत्ति और राज्य का उद्भव, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट थर्टी फोर है, निम्नलिखित में से किसका कथन है कि जीवन एक शक्ति के बाद दूसरी शक्ति पाते रहने की सतत एवं बेचैन इच्छा है जिसका अंत मृत्यु के साथ ही होता है? इसका राइट आंसर होगा मैकियावेली, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट थर्टी फाइव क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर द्वारा लिखित निम्नलिखित पुस्तकों को उनके आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। आरोही क्रम में आपको लगाना होगा। तो सबसे पहले इसमें आएगा the problem of the rupee, its origin and its solution. Then इसके बाद आएगा the rise and fall of Hindu women. Then है आपका the Buddha and his Dhamma. Last में आता है गांधी एंड गांधी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, कौन नौकरशाही को राज्य की चेतावना मानते थे? तो नौकरशाही को जो राज्य की चेतावनी मानते थे वो थे मार्क्स, ऑप्शन बी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट थर्टी सेवन क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन और के रूप में लिखित है तो दूसरों उसका कारण के रूप में है। अभिकथन बोलता है जिन परिस्थितियों में संघीय इकाइयों को एकजुट रखने के लिए केंद्र शक्ति के हस्तांतरण के लिए तैयार हुआ, उनके कारण भारत में एकजुट रखने वाले संघ का दृष्टांत है। कारण आर गठबंधन युग और केंद्र में कमजोर सरकारों के होने के साथ शक्ति विभाजन की इस असमिति के कारण राज्यों द्वारा स्वायत्तता की मांग की जाने लगी। तो इसमें आपका जो ए और आर दोनों के दोनों सत्य आपके हो गया, अभिकथन भी कारण भी दोनों सत्य है और कारण अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है। राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट थर्टी एट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मैच करना है, मिलाना होगा आपको। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मैच करना है, मिलाना है। तो सबसे पहले डिसीजन मेकिंग ये हो जाएगा Herbert Simon. Ecological approach, ecological approach है फ्रेडरिक्स, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो जाएगा Minnowbrook conference 1968, development administration है एडवर्ड वेडनर। तो इसका जो सीक्वेंस बना ये बनता है ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ और डी का सेकंड, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट थर्टी नाइन है, निष्पादन बजट यह दर्शाता है कि कोई सरकारी इकाई अपने लक्ष्यों और उद्देश्यों को किस सुगमता से प्राप्त करते हैं। निम्नलिखित में से कौन निष्पादन बजट के केंद्रीय बिंदु है? तो कौन केंद्रीय बिंदु होगा? ए, इसमें निष्पादन स्तरों की स्थापना तथा सूचना संग्रहण की आवश्यकता होती है, करेक्ट। बी, जो कार्य किया जाता है उसकी मात्रा का मापन होता है, ये भी सही। सी, उस कार्य की गुणवत्ता अथवा उसके परिणाम का मापन होता है, सही है। डी, इसका इस बात पर प्रभाव पड़ता है कि किसी विभाग को भविष्य में कितना पैसा प्राप्त होगा, ये भी सही। तो चारों इसमें सही आपका है, ऑप्शन भी करेक्ट होगा। ए बी सी डी चारों के चारों सही है। नेक्स्ट फोर्टी क्वेश्चन है, हम एक प्रकार से इतिहास के अंश के साक्षी रहे हैं, यानी मानव जाति के वैचारिक विकास का अंतिम बिंदु और मानव शासन के अंतिम रूप में पश्चिमी उदार लोकतंत्र का सार्वभौमिकीकरण है। यह किसका विचार है? तो ये जो विचार था फ्रांसिस फुकुयामा का, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट फोर्टी वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य स्थानीय शासन से संबंधित नहीं है? वो है सार्वजनिक व्यवस्था का अनुरक्षण, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट फोर्टी टू क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पहलू का बचाव जेएस मिल द्वारा किया गया है? तो कौन से पहलू का? ए महिलाओं का अधिकार बिल्कुल सही, बी बेंथम का समग्र उपयोगितावाद रोंग, सी विवाहित महिला संपत्ति विधेयक ये भी सही है, डी विपित्र सत्तात्मकता रोंग। तो ए और सी आपका करेक्ट है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट फोर्टी थ्री है, भारत और चीन के मध्य की सीमा रेखा का नाम बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्या होगा इसका नाम आपको पता होगा, मैकमोहन रेखा, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट फोर्टी फोर है, श्री अरविंदो राष्ट्रवाद को किस रूप में मानते हैं? तो किस रूप में इसको मानते हैं? ए आध्यात्मिक राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद की पाश्चात्य जनधारणा से भिन्न, बिल्कुल सही। बी अवयवी के रूप में राष्ट्रीय भी सही। सी धार्मिक लालसा और नैतिक दृष्टिकोण के रूप में राष्ट्रवाद, ये भी सही है। डी भौगोलिक इकाई के रूप में राष्ट्रीय गलत। तो ए बी सी तीनों क्या है? सही है। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल A B C. Next question है फोर्टी फाइव, निम्नलिखित कथनों में कौन एक सामाजिक सक्रिय समूह सोशल एक्शन ग्रुप का अभिलक्षण नहीं है? तो अभिलक्षण क्या नहीं होगा? वे ऑप्शन ए है वे गैर स्वायत्त समूह सरकार है जो सरकार के समर्थन पर आश्रित है, बिल्कुल करेक्ट, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन से मैरी पी फोलेट के उन्नत विचार है? तो उन्नत विचार कौन से होंगे? ए प्रक्रियात्मक फॉर मैनी रोंग, बी रचनात्मक केंद्र बिल्कुल सही है, सी स्वीकृति क्षेत्र गलत, डी एकीकरण इंटीग्रेशन राइट। तो बी और डी इसमें सही है। राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, बी और डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट फोर्टी सेवन क्वेश्चन है, भारतीय विदेशी नीति में इंदिरा सिद्धांत किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित होगा? ए इसका उद्देश्य भारत का वैश्विक शक्ति बनाना है, गलत। बी यह पड़ोसी देशों के साथ सहयोग विकसित करने की नीति थी, यह भी गलत। सी इसमें भारत के सुरक्षा दक्षिण एशिया के समकक्ष प्रदर्शित की गई है, सही है। डी दक्षिण एशियाई क्षेत्र में किसी भी हस्तक्षेप को भारत की सुरक्षा में खतरा समझा जाएगा, ये भी सही है। तो इसमें सी और डी करेक्ट होगा। राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन डी करेक्ट है, केवल सी और डी राइट होगा। नेक्स्ट फोर्टी एट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय नीतियों में शासनकाल सिद्धांत रिजिम थ्योरी के संबंध में निम्न में से कौन सही है? तो सही इसमें पूछा गया तो सही क्या होगा? ए यह अराजक अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में नियम शामिल व्यवहार की विद्यमानता के लिए प्रयास है, बिल्कुल सही है। बी वे सामूहिक सुरक्षा प्रणाली को प्रतिस्थापित करने के लिए रोंग। सी प्रमुख शक्तियां इस प्रणाली के माध्यम से बंधों का समाधान करती है, ये गलत है। डी उन सिद्धांतों, मानकों, नियमों और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं द्वारा प्रावेशित किया गया, बिल्कुल सही। तो ए और डी इसमें सही होगा। राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी।
नेक्स्ट फोर्टी नाइन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मैच करना होगा, मिलाना होगा। तो सबसे पहले insurance regulatory and development authority act ये हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे। Reserve bank of India act ये है उन्नीस सौ चौंतीस। Fiscal responsibility and budget management act दो हज़ार तीन। Prevention of corruption amendment act उन्नीस सौ अठासी। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये बनता है ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर भारत अभियान निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रारंभ किया गया? तो ये बारह मई दो हज़ार बाईस में, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टी वन क्वेश्चन है, भारत द्वारा हस्ताक्षर किए गए निम्नलिखित समझौतों को उनके प्रकटन के क्रम में व्यवस्थित करना है। तो अव्यवस्थित यानी अरेंज करना होगा। तो सबसे पहले आएगा Moscow test ban treaty, then Tashkent समझौता, इसके बाद आता है आपका भारत रूस मैत्री संधि और लास्ट में भू सीमा समझौता। तो इसका जो सीक्वेंस होगा ये बनता है C B D A, option C correct है। नेक्स्ट फिफ्टी टू क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बहुदेशीय निर्यात नियंत्रण प्रणाली का भारत सदस्य नहीं है? तो कौन नहीं है? Nuclear suppliers group N S G, option C correct है। नेक्स्ट फिफ्टी थ्री है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना, सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से आपको मैच करना है। तो सबसे पहले कैथरीन मैकनिन जो होगा ये हो जाएगा towards a feminist theory of state, then Suzanne Moller Okin हो गया justice gender and the family, S Firestein हो जाएगा the dialectic of sex, ball bell hook है फेमिनिज्म is for everybody. तो इसका सीक्वेंस बनता है ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टी फोर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य कथन आपको बताना है। तो सत्य कथन है मनुष्य को सामाजिक हित के विरुद्ध कोई अधिकार नहीं दिए जा सकते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टी फाइव है, नीचे दो कथन आपको दिए गए हैं। अभिकथन कथन फर्स्ट है, शांति और सुरक्षा संबंधी मामलों पर संयुक्त राष्ट्र संघ के पांच स्थायी सदस्यों सहित दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से निर्णय लिया जाता है। कथन सेकंड, यूएन सुरक्षा परिषद पर्याप्त रूप में विश्व के सभी क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करती है। तो कथन फर्स्ट इसमें सही है और कथन सेकंड गलत है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन पंडित दीनदयाल उपाध्याय के राजनीतिक दर्शन का भाग नहीं है? तो कौन भाग है जो वो नहीं होगा? ऑप्शन है अणु के रूप में मनुष्य का विचार करना, बिल्कुल करेक्ट, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट फिफ्टी सेवन है, प्रसिद्ध परवर्णी शब्द पोस्ट गोप किसको बताया हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो किसका बताया हुआ है? गुलिक और यूर्विक का, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट फिफ्टी एट है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, मिलाना है। तो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मैच करते हैं। सबसे पहले ब्यूरोक्रेटिक टेरर ये हो जाएगा हाना आरेंट, कल्चरल रिवॉल्यूशन जो है मानो माओ जिंदांग और अपादंड, अपादंड हो गया Frantz Fanon, allegory of केश हो गया प्लेटो। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये बना ए का फोर्थ, बी का थर्ड, सी का फर्स्ट, डी का सेकंड। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट 59 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बाल गंगाधर तिलक के संबंध में सही है? तो जो सही है वो आपको बताना है। ए, उन्होंने भाषा आधारित राज्य निर्माण की कल्पना की, बिल्कुल सही। बी, वे अस्थिर राष्ट्रवादी और यथार्थवादी दोनों थे, बिल्कुल सही है। सी, उन्होंने सामाजिक सुधार पर राजनीतिक स्वतंत्रता को वरीयता दी, ये भी सही है। डी, तिलक के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता और अधिकारों के प्रत्यक्ष कार्रवाई और दबाव से प्राप्त किया जा सकता है, बिल्कुल सही। तो चारों स्टेटमेंट क्या है, सही दी गई है तिलक, बाल गंगाधर तिलक के लिए। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, ए बी सी डी सही है। नेक्स्ट सिक्सटी है, भारत की प्रवासी नागरिकता ओसीआई योजना के अंतर्गत भारत के प्रवासी जनसमूह को निम्नलिखित में से क्या प्रदान नहीं किया जा सकता? नागरिकों के रूप में राजनीतिक अधिकार, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है सिक्सटी वन, वित्त आयोग के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो गलत कथन आपका दिया गया है कौन सा होगा? ए, वित्त आयोग का प्रावधान संविधान की धारा दो सौ अस्सी में उल्लेखित है, ये बिल्कुल सही दिया गया है। बी, वित्त आयोग अध्यक्ष और दो सदस्यों का बना होना चाहिए, गलत। सी, वित्त आयोग अपनी सिफारिशें संसद लोकसभा में प्रस्तुत करता है, ये भी गलत है। डी है, आयोग के सदस्यों की नियुक्ति की अयोग्यता को निश्चित करने के लिए संसद प्राधिकर्ता, बिल्कुल सही। तो गलत क्या था? बी और सी, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट सिक्सटी टू क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास का अभिलक्षण नहीं है? तो अभिलक्षण जो नहीं है अनियंत्रित विकास, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री है, निम्नलिखित में से किसने भारत के संविधान सभा को भारत के सूक्ष्म चित्र की संज्ञा दी है? तो किसने दी थी? ग्रेनविल ऑस्टिन ने, option B correct. Next sixty four है, निम्नलिखित में से कौन मजदूरी वृद्धि और अवसंरचना विकास के कार्यक्रम थे या है? तो कौन कौन से कार्यक्रम थे या फिर अभी भी है? A crash scheme of rural employment, सघन ग्रामीण रोजगार योजना, बिल्कुल सही है, अब भी है। बी, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम, ये भी सही है। सी, ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम सही है। डी, कृषि विज्ञान पद्धति में परिवर्तन गलत। तो इसमें ए बी सी सही होगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन चुनावी राजनीति में वाद विवाद के विषय है? तो वाद विवाद के जो विषय थे वो क्या थे? ए, इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन, बिल्कुल सही। बी, एक राष्ट्र एक चुनाव, ये भी सही है। सी, एक सदस्यीय निर्वाचन आयोग, रोंग। डी, स्थानीय चुनाव लड़ने के लिए दो बच्चों के मानक को प्रारंभ करना, ये भी सही है। तो ए बी डी इसमें सही है, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स है, निम्नलिखित में से किस चिंतक ने the art of war लिखी थी? तो आर्ट ऑफ वॉर जो लिखी थी मैकियावेली ने लिखी थी, ऑप्शन बी करेक्ट है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैकियावेली जो है इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है सिक्सटी सेवन, विभिन्न चरणों में नारीवाद आंदोलन के विचारधारा संबंधी केंद्रीय विचार को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है, तो अरेंज करना होगा। महिला, इसमें आपका महिलाओं को मताधिकार देने पर बल, फिर आपका सामाजिक तथा आर्थिक समानता पर बल, सांस्कृतिक तथा संदर्भ पर बल और पर्यावरण, नारीवाद इको फेमिनिज्म पर बल। तो इसका सीक्वेंस बना A B C D, option A correct है। नेक्स्ट सिक्सटी एट है, चुनाव आयोग भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस द्वारा प्राप्त चुनाव के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण की शक्ति कब से लागू हुई? तो कब से लागू हुई थी? ऑप्शन ए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस रॉन्ग, ऑप्शन बी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास रॉन्ग, ऑप्शन सी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास रॉन्ग, ऑप्शन डी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास राइट। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट है सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय संबंध के नव यथार्थवादी सिद्धांत से संबंधित केंद्रीय विषय नहीं है? तो जो विषय नहीं था वो था राज्य सतत एकाधिकार पूंजीवाद की प्रक्रिया में क्रियाशील होते हैं। नेक्स्ट है सेवेंटी क्वेश्चन, हन्ना अन्ना अरेंट की रचनाओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, आरोही क्रम में इसे लगाना होगा। तो the origins of total totalitarianism, फिर है the human condition, on revolution और ऑन वायलेंस। तो इसका सीक्वेंस ए बी सी डी ही बनेगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है सेवेंटी वन क्वेश्चन, कौन से संविधान संशोधन के माध्यम से समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्दों का हमारे संविधान में समावेश किया गया है? बयालीसवां संशोधन, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट सेवेंटी टू है, भारत में श्रमिक आंदोलन किन से दुष्प्रभावित हुआ है? तो किन से ये दुष्प्रभावित हुआ है? ए कम सदस्यता सही है, बी कमजोर वित्त ये भी सही है, सी अनेक संघों का होना ये भी सही है, डी विभेदित संगठनात्मक संरचना की उपस्थिति जैसे श्रमिकों के विभिन्न वर्गों के लिए। तो इसमें चारों आपके सही हो गए। तो राइट आंसर है इसका option C A B C D correct है। नेक्स्ट है सेवेंटी थ्री, आधुनिक उदारवाद किस पहलू में विश्वास नहीं रखता है? तो कौन से पहलू में? न्यूनतम राज्य, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन नव दक्षिणपंथी सिद्धांत न्यू राइट आइडियोलॉजी को मानने का वाला विचारधारा स्कूल है? तो कौन सा होगा? ए ऑस्ट्रेलियन स्कूल बिल्कुल सही, बी शिकागो स्कूल ये भी सही है, तो ए बी इसमें करेक्ट है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है सेवेंटी फाइव क्वेश्चन, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन एक के रूप रूप में लिखित तो दूसरे उसका कारण है। तो अभिकथन है भारत वैश्वीकरण वैश्विक परमाणु निस्त्रीकरण का समर्थन करता है, परंतु उसकी इच्छा है कि वह विश्वसनीय न्यूनतम प्रतिरोध का विकल्प भी रखे। कारण आर है भारतीय परमाणु नीति उसकी वैश्विक और क्षेत्रीय चिंताओं को दूर करने पर केंद्रित है। तो इसमें दोनों के दोनों कारण, अभिकथन और कारण दोनों सही है, और जो कारण है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है।
नेक्स्ट है सेवेंटी सिक्स, नीचे दो कथन दिए गए हैं, फिर से आपका कथन दिया गया। कथन क्या कहता है? अभिकथन जॉन लॉक स्वतंत्रात्मक व्यक्तिवादी प्रदर्शित किया गया है। कारण आर जॉन लॉक केवल हितों की वृद्धि के पक्षधर नहीं है। तो इसमें क्या होगा? इसमें दोनों सही है और ये जो कारण है वो अभिकथन की व्याख्या सही तरह नहीं कर रहा है। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट सेवेंटी सेवन क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन से कथन तुलनात्मक राजनीति में कार्ल डब्ल्यू डायंस के संचार दृष्टिकोण से संबंधित है? तो जो दृष्टिकोण से संबंधित है वो पूछा गया है इसमें। ए राजनीतिक व्यवस्था सूचना के आधार पर काम करने वाली मशीन के समान है, सही है। बी उनके सिद्धांत में गतिशीलता के लिए साम्य के स्थान पर समस्थिति का प्रयोग होता है, ये भी सही है। सी संरचना और प्रकार्यवाद पर बल दिया जाता है, गलत। डी निर्णय प्रकार्यों को अधिक महत्व दिया जाता है, गलत। तो इसमें ए और बी सही होगा। क्वेश्चन सेवेंटी सेवन का ऑप्शन ए करेक्ट है, ए और बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, निम्नलिखित पुस्तकों को उनके प्रकाशन के वर्ष के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले आएगा Anderson James public policy making, इसके बाद आएगा Bhattacharya Mohit new horizons of public administration, then है ड्रोर यह पांकल पब्लिक पॉलिसी मेकिंग री एग्जामिन्ड, फिर आएगा डाई थॉमस और अंडरस्टैंडिंग पब्लिक पॉलिसी। तो इसका जो सीक्वेंस बना वो बनता है D C A B, option D correct है। नेक्स्ट है सेवेंटी नाइन क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मैच करना है, मिलाना होगा। चलिए सूची फर्स्ट इसमें कहती है सरकार के स्वरूप और सूची सेकंड है अनिवार्य विशेषताएं, तो इसका मैच करना, मिलान करना है। तो सबसे पहले इसमें होगा मंत्रिमंडलीय सरकार, मंत्रिमंडलीय सरकार हो जाएगा सामूहिक उत्तरदायित्व। अध्यात्मक सरकार है शक्तियों का वियोजन, और संगठनात्मक सरकार हो जाएगी शक्तियों का विभाजन, एकात्मक सरकार हो गई शक्तियों का केंद्रीकरण। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये बना ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ, डी का थर्ड, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट एटी क्वेश्चन है, निम्न में से तुलनात्मक पद्धति के लिए पूर्व शर्तें क्या है? तो पहली जो शर्तें थे, पहली शर्तें इसमें पूछी गई है। ए इकाई के चयन में कारक रूप में तुलनात्मक खाका, ये सही है। बी खोज के केंद्र में रूप में तुल्य अवधारणा मसाला, ये भी सही है। सी खोज के केंद्र की परिभाषा बिल्कुल सही। डी सिद्धांत निर्माण गलत। तो ए बी सी इसमें सही है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट एटी वन है, नीचे इसमें दो कथन आपको मिलते हैं। अभिकथन कहता है इसमें सबसे पहले बी आर अंबेडकर वर्तमान संघीय ढांचे के आलोचक थे। कारण आ रहा है अंबेडकर के अनुसार स्थानीय स्वशासन के पास वास्तव में ना तो विधायी शक्तियां और ना ही कार्यकारी शक्तियां। तो इसमें ए जो होगा वो आपका असत्य है, गलत आपका होगा, और आर सत्य है, ऑप्शन ए करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 82, यूएन चार्टर में शांति के संरक्षण के लिए निम्न में से कौन सी विशेषताएं दी गई है? तो कौन सी विशेषताएं हैं जो दी गई थी? ए, विवादों के शांतिपूर्ण निपटारे के अध्याय छठे में शांति बहाली की प्रक्रिया दी गई है, बिल्कुल सही है। बी, अध्याय आठवें शांति बहाली गतिविधियों से संबंधित है, रॉन्ग। सी, अध्याय सातवें में विवादों के बलपूर्वक निपटारे के लिए शांति परिवर्तन दिया गया, बिल्कुल सही है। डी, अध्याय नौवें राज्य में आर्थिक सहयोग से संबंधित है, गलत। तो इसमें जो सही है ए और सी आपका सही है, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट 83 क्वेश्चन है, भारत की विदेश नीति के नियम में निम्नांकित कथनों में कौन से सही है? तो सही इसमें आपको बताना है। ए, भारत ने वर्ष 2015 में बांग्लादेश के साथ सीमा समझौते एलबीए पर हस्ताक्षर किए हैं, बिल्कुल सही है। बी, भारत ने वर्ष 2017 में श्रीलंका में हम्बनटोटा बंदरगाह के निर्माण पर सहमति व्यक्त की, ये गलत है। सी, भारत ने वर्ष 2011 में अफगानिस्तान के साथ रणनीतिक भागीदारी समझौते एसपीए पर हस्ताक्षर किया, सही है। डी, मालदीव के अब्दुल्ला यमीन 2013 से 18 के शासनकाल में भारत के साथ मैत्री संबंध थे, गलत। तो इसमें ए और सी सही होगा, ए सी राइट है, तो ए सी राइट यानी ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के एकमेव अधिकार है? तो एकमेव जो अधिकार होंगे वो क्या होंगे? ए, धन विधेयक का प्रस्तुतिकरण, बिल्कुल सही। बी, आपातकाल घोषणा की पुष्टि करना गलत। सी, मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करना सही है। डी, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग का प्रस्ताव लाना गलत। तो इसमें ए और सी सही है, राइट आंसर जो होगा इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, मानव संबंध सिद्धांत ह्यूमन रिलेशंस थ्योरी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो जो सही नहीं है वो पूछा गया। ऑप्शन ए, अनौपचारिक तत्व समग्र संगठनात्मक उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन नहीं करते, तो जो गलत है यह आपका ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, रीइन्वेंटिंग गवर्नमेंट उन्नीस सौ बानवे किसने लिखी है? ये लिखी थी ओशबर्न और गैबलर ने, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट 87 है, वैश्विक प्रणाली सिद्धांत के संबंध में निम्न में से क्या सही है? तो सही जो होगा वो इसमें पूछा गया। ए, यह मार्क्स के धन संचय के विचार से प्रभावित है, बिल्कुल सही। बी, धन संचय के आधार पर विश्व केंद्र परिधि और अर्ध परिधि के बीच बटा है, ये भी सही है। सी, इसमें खिलाड़ी रणनीति, नियम और परिणाम जैसी महत्वपूर्ण अवधारणाएं शामिल है, गलत। डी है, यह राज्यों के मध्य संघर्ष और प्रतिस्पर्धा और सहयोग की स्थिति का विश्लेषण करता है, गलत। तो इसमें जो सही होगा ए और बी आपका सही है, A B option number A में है, ऑप्शन ए ही करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है 88, निम्नलिखित में से कौन से नव उपनिवेशवाद के उभरने के कारण है? तो उभरने के जो कारण है वो क्या होगा? ए, यूरोपीय शक्तियों के कमजोर हुई शक्ति स्थिति, सही है। बी, साम्राज्यवाद के विरुद्ध संचेतना में वृद्धि, ये भी आपका सही है। तो इसमें ए और बी आपका सही है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है 89, पेरियार ई वी रामास्वामी ने किसके पक्ष में तर्क दिया? तो किसके पक्ष में उसने तर्क दिया था? ऑप्शन ए जाति आधारित सामाजिक व्यवस्था गलत, बी ऑप्शन बी है भारत में हिंदी की प्रतिष्ठा में वृद्धि करना, यह भी गलत, ऑप्शन सी मनुष्य की गरिमा राइट, तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें मनुष्य की गरिमा, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 90, निम्नलिखित में से किसने हित अभिमुखीकृत प्रकार्यों और अन्य अप्रतिमानित समूह प्रकार्यों में भेद किया? तो किसने भेद किया था? इसका भी सही ऑप्शन आपको नहीं दिया गया, तो कोई सा भी ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट नहीं दिया गया है। चलिए अब आपके गद्यांश से क्वेश्चन बनेंगे 91 से 95, तो गद्यांश आपका दिया गया। इसके बाद अब आपके जो क्वेश्चन बनता है क्वेश्चन नंबर 91 है, कार्ल मार्क्स के अनुसार नारी मुक्ति का निर्धारण निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा सकता है? सामान्य मुक्ति के द्वारा, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट 92 है, मार्क्स के पूर्व मार्क्स के पूर्व किस राजनीतिक चिंतन की रचनाओं में लिंग के प्रति पूर्वाग्रह मिलता है? हिंगेल, ऑप्शन ए हिंगेल इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है 93, एंजल्स की पुस्तक ओरिजिन्स का पूरा नाम क्या है? तो ओरिजिन्स ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्या नाम होगा? नाम जो था वो था the origins of the family, private property and the state, option D correct है। नेक्स्ट फोर नाइन्टी फोर है, मार्क्सवाद दर्शन में नारी मुक्ति के संबंध में सामान्य समझ क्या है? मार्क्स ने महिलाओं की स्थिति का विश्लेषण समाजवाद से बाहर नहीं किया, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है 95, परिवार में महिलाओं की सामाजिक स्थिति का निर्धारण परिवार की किस प्रकृति द्वारा किया जा सकता है? ऐतिहासिक वातावरण, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट अब आता है 96 से 100 तक जो क्वेश्चन होंगे वो इसी गद्यांश से आपके बनेंगे। तो क्वेश्चन है 96, 1990 के दशक के अंत में पीआईओ पर महत्वपूर्ण ध्यान क्यों दिया गया? पोखरण सेकंड और अमेरिकी प्रतिबंध, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट 97 है, भारत सरकार द्वारा पीआईओ कार्ड जारी करने किए जाने का विचार किस संगठन ने दिया था? तो कौन से संगठन ने ये दिया था? G O P I O, option A correct है। नेक्स्ट है 98, global organisation of people of Indian origin Gopia का कार्य क्या रहा है? तो कार्य रहा था भारतीय मूल के विभिन्न लोगों के मुखरीकृत हितों का प्रतिनिधित्व करना। नेक्स्ट 99 है, भारत के विदेश नीति निर्माताओं के लिए भारतीय प्रवासी समूह पर हो रही बहस को क्यों प्रमुखता मिली? तो प्रमुखता मिली भारत में वैश्वीकरण प्रक्रिया की मजबूरियां, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है 100, इंडिया कोकस का मुख्य कार्य क्या है? तो इंडिया कोकस का मुख्य कार्य क्या होगा? यह था यूएस के नीति निर्माण को भारत के पक्ष में प्रभावित करना, ऑप्शन सी करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन आपका था क्वेश्चन नंबर 100। चलिए जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.